लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद से ही BJP के अंदर हलचल मची हुई है। BJP हाईकमान के खिलाफ बगावत की स्थितियाँ बन रही हैं। पहली बार पार्टी के अंदर नरेंद्र मोदी को भी चुनौती मिल रही है। राज्यों में भी पार्टी नेता आपस में भिड़े हुए हैं। जहाँ BJP का एक भी सांसद नहीं है, वहाँ पर भी पार्टी के अंदर टकराव दिख रहा है। सबसे ज्यादा चिंताजनक हालात तो उत्तर प्रदेश के हैं, जहाँ आपसी टकराव के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि जो विधेयक योगी सरकार ने विधानसभा में पास कराया वो विधान परिषद में जाकर लटक गया। जहाँ विधान परिषद में BJP के पास दो तिहाई से भी ज्यादा का बहुमत है, यूपी BJP में तो सत्ता और संगठन की लड़ाई लोकसभा चुनाव के बाद से ही शुरू हो गई थी। वहीं अब ये दूसरे राज्यों में भी दिख रही है। BJP में बढ़ती कलह को लेकर ही स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। नमस्कार, मैं आंचल। BJP बिखरती दिखाई दे रही है और इसके बिखरने की शुरुआत लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद से ही हो गई थी। लोकसभा चुनाव में BJP को सबसे बड़ा झटका उत्तर प्रदेश से मिला है। इसके चलते लखनऊ से दिल्ली तक लगातार सियासी मंथन चल रहा है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस मंथन में भी हार के कारण क्या रहे उसे हाईकमान समझ नहीं पा रहा है, जबकि चुनाव में ही साफ दिख रहा था कि BJP के लिए हालात बेहद मुश्किल हैं। केंद्र और राज्य सरकार की नीतियों के चलते लोग परेशान थे, लेकिन BJP मोदी योगी के नाम के सहारे ही जीतने के सपने देख रही थी, लेकिन ये सपने पूरी तरह से बिखर गए। हार की समीक्षा में तो किसी को दोषी नहीं ठहराया गया, लेकिन हार के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य आमने सामने जरूर आ गए। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने चुनाव के बाद से ही संगठन को सत्ता से बड़ा बताया है। सीएम और डिप्टी सीएम दोनों ने यूपी में खराब प्रदर्शन की अलग-अलग वजहें बताईं, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य के बयान को योगी सरकार के खिलाफ टिप्पणी के रूप में देखा गया। इसके बाद से सियासी बयानबाजी BJP में शुरू हो गई है। BJP के विधायक से लेकर सहयोगी दलों के नेताओं ने खुलकर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं और निशाने पर योगी सरकार आ गई। इस तरह सरकार और संगठन के बीच दबी खींचतान अब खुलकर सामने आ गई है। इस खींचतान के चलते सीएम योगी की हाईकमान से नाराजगी की खबरें भी सामने आ रही हैं। पिछले महीने दिल्ली में BJP कार्यालय में मुख्यमंत्रियों के साथ pm modi की बैठक हुई थी। इस बैठक का एक वीडियो सामने आया था जो वायरल हो गया। वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि बैठक में पहुँचे योगी आदित्यनाथ ने pm modi और गृह मंत्री अमित शाह को नमस्कार तक नहीं किया, सिर्फ राजनाथ सिंह को नमस्कार किया। इस बीच BJP की चिंता विधानसभा उपचुनाव ने भी बढ़ा रखी है। यूपी में 10 विधानसभा सीटों पर इसी साल उपचुनाव होने हैं। BJP के लिए ये चुनाव बेहद अहम हो गए हैं, क्योंकि लोकसभा चुनावों के बाद एक और बड़ी हार BJP के लिए बहुत भारी पड़ सकती है। इस मुद्दे पर BJP महासचिव बीएल संतोष ने पिछले दिनों दिल्ली में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की थी। साथ ही केंद्रीय नेतृत्व की ओर से मुख्यमंत्री परिषद के दौरान दोनों उप मुख्यमंत्रियों केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक को भी निर्देश दिए गए थे।
राज्य में मुख्यमंत्री योगी और उप मुख्यमंत्री मौर्य को लेकर विपक्ष भी जमकर तंज कस रहा है। इससे सरकार और संगठन दोनों में असहजता बढ़ रही है। यूपी में पार्टी के हालातों को लेकर कई बड़े नेता चिंतित हैं। एक वरिष्ठ नेता ने कहा, हम पहले कल्याण सिंह के समय इसी तरह के हालात देख चुके हैं। इसका नुकसान उठाना पड़ा था। अब समय रहते इसे सुलझाया नहीं गया तो दिक्कतें बढ़ेंगी। Haryana और मध्य प्रदेश में भी नाराजगी की खबरें सामने आई हैं। BJP की दिक्कतें Haryana को लेकर भी बढ़ी हैं। यहाँ दो महीने बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री Anil Vij राज्य में सत्ता परिवर्तन के बाद से नाराज चल रही हैं। विज सीएम पद को लेकर दावेदारी कर रहे थे, लेकिन उन्हें सरकार में मंत्री पद भी नहीं मिला। इसके बाद से Anil Vij ने BJP के कार्यक्रमों से भी दूरी बना ली है। लोकसभा चुनाव को लेकर की जा रही बैठकों में भी Anil Vij शामिल नहीं हुए। बताया जा रहा है कि नायब सैनी के सीएम बनने के बाद से विज नाराज चल रही हैं। उन्होंने हाल ही में पोस्ट कर बताया राज्य में पार्टी के हालात कितने खराब हैं। हालांकि बाद में उन्होंने पोस्ट हटा दिया। पोस्ट में विज ने लिखा था, डूबेगी कश्ती तो डूबेंगे सारे, न तुम बचोगे न साथी तुम्हारे। दरअसल सैनी सरकार के गठन और मंत्रिमंडल विस्तार में Anil Vij को मंत्री नहीं बनाया गया। इसके बाद विज पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल के खिलाफ भी बोल चुके हैं। इस सब के बीच सीएम सैनी और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल विज को मनाने के लिए उनके आवास पर भी जा चुके हैं। इसके बावजूद विज की नाराजगी बरकरार है। बता दें, विज दलित समुदाय से आते हैं और ये वर्ग बीते दो चुनावों में BJP के साथ रहा है, लेकिन अब इनकी नाराजगी BJP के लिए विधानसभा चुनाव में भारी पड़ सकती है। तो वहीं एमपी BJP में भी सब कुछ ठीक नहीं है। बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में सरकार के अंदर नाराजगी बढ़ रही है। बीते साल सत्ता में आने के बाद पार्टी ने मुख्यमंत्री के साथ दो उप मुख्यमंत्री बनाए थे। हाल ही में उप मुख्यमंत्रियों ने केंद्रीय नेतृत्व से कहा कि उनके पास ज्यादा काम नहीं है। परोक्ष रूप से उन्होंने सीएम पर ही निशाना साधा था। पार्टी के अपने ही नेता BJP के लिए मुसीबत खड़ी करते जा रहे हैं। ऐसा ही मामला राजस्थान से सामने आया है। राजस्थान में जब से BJP की सरकार बनी है, उसी दिन से उस पर भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये आरोप सत्ताधारी दल के अंदर से ही लगाए जा रहे हैं। सबसे पहले तो किरोड़ी लाल मीणा ने ये कहकर सनसनी फैला दी थी कि उनके विभाग में जबरदस्त भ्रष्टाचार है, जिस फाइल को हाथ लगाओ उसमें ही भ्रष्टाचार दिखने लगता है। तो अब भजनलाल सरकार के जलदाय मंत्री कन्हैया लाल चौधरी ने भ्रष्टाचार के मामले में अपनी ही सरकार की पोल खोल दी है। उन्होंने कहा कि मेरे विभाग में भ्रष्टाचार व्याप्त है और शायद सरकार में सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार मेरे ही डिपार्टमेंट में है। अगर मैं विभाग के अंदर की जांच करना शुरू कर दूं तो शायद कोई भी नहीं बचेगा। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कह सकता।
आखिर मुझे मेरा विभाग भी चलाना है। भजनलाल सरकार के कैबिनेट मंत्री के भ्रष्टाचार को लेकर दिए इस बयान के बाद सियासत में खलबली मच गई है। उन्होंने कहा कि जल जीवन मिशन का घोटाला सबके सामने है। इसका नुकसान हमें लोकसभा चुनाव में 11 सीटें हारकर चुकाना पड़ा है। राजस्थान की BJP सरकार के मंत्री ने भ्रष्टाचार नहीं रोक पाने को लेकर अपनी कई मजबूरियां भी गिना दी। तो वहीं हाल ही में वसुंधरा राजे ने एक बड़ा बयान दिया, जिसको लेकर चर्चाएं तेज हो गईं। एक बार फिर BJP हाईकमान से उनके रिश्ते तल्ख होने के संकेत मिल रहे हैं। BJP हाईकमान से नाराज बताई जा रही वसुंधरा राजे ने pm modi पर निशाना साधते हुए कहा कि संगठन में सबको एक साथ लेकर चलना पड़ता है। हालांकि बहुत सारे लोग इसमें कामयाब नहीं हो पाए हैं। बता दें कि इस बार के विधानसभा चुनाव के बाद राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश तक राज्य सरकारों में हाई कमान के इशारों पर हुए फेरबदल से पार्टी नेताओं से लेकर जनता के अंदर भी नाराजगी नजर आई, जिसके बाद वसुंधरा राजे की BJP से दूरी बनाने की खबरें भी सामने आई थी। हालांकि उन्होंने खुलेआम बगावत तो नहीं की थी, लेकिन पार्टी की बैठकों में भी वो नदारद रहीं। तो लोकसभा चुनाव के दौरान प्रचार से भी दूरी बनाए रखी, जिसका BJP को खासा नुकसान भी उठाना पड़ा। और उनके इस बयान ने अब एक बार फिर BJP से उनकी नाराजगी की चर्चाओं को हवा दे दी है। बगावत और नाराजगी की खबरें कई दूसरे राज्यों से भी आ रही हैं। मोदी सरकार की कमजोरी के चलते BJP बिखरती दिखाई दे रही है। साफ है, बगावत का असर मोदी सरकार पर दिखाई देने लगा है। BJP के अंदरूनी टकराव अब सार्वजनिक होने लगे हैं। इससे साफ हो गया है कि आने वाला समय BJP और pm modi दोनों के लिए ही बेहद मुश्किल भरा होने वाला है। इस साल के आखिरी में चार राज्यों में विधानसभा चुनाव है और इन चुनावों में अगर BJP का प्रदर्शन खराब रहता है तो फिर ये तय है कि पार्टी के अंदर सबसे ज्यादा सवाल नरेंद्र मोदी के नेतृत्व पर ही उठाए जाएंगे और इसका डर pm modi के चेहरे पर भी साफ दिखाई दे रहा है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।